प्राय सिसी टीवी, मेक इन इंडिया सर्विलान्स प्रांड, कलर, नाइट विजन, आईपी और सिसी टीवी सालूशन, लोकल सर्विस सेंटर के साथ वरंदावन कम्पलेक्स खंडवा श्री दादाजी दरबार खंडवा में छोड़े दादाजी याने हरियर भूले वगवान की बरसी का आयोजन किया गया परंपरा अनुसार प्रती वर्ष फागुन मास्प वधी पंचमी को आयोजन किया जाता है इसे सिन श्री दादाजी महाराज हरियार भुले वगवान ने इलाबाद कुम्ब के दोरान समाधी ली थी छोड़ दादाजी महाराज की बरसी पर दर्शनकर में खनवा सहित देश बरसे श्रद्धालू पहुंचे हैं और सुबह से लेकर देर रातित दर्शनों का है सिलसिला जारी रहेगा शाम को ग्यारा सो दिपो से दादाजी महाराज की आरती होगी एवं रात्री में करीब साले ग्यारा बजे बड़ा हवन के साथ बरसी उत्सो का समापन होगा वे कि साले इजारा कि आरती है कि साले बड़ा होगी जारती है वे बड़ा ग्यारा बड़ा जारती है कि ठकाने इख पर टूंगा नहां हुएाँ कि अ करें बड़े करें बड़े। देखें छोटे दादाजी महाराज की आज पुन नेती थी है 1922 में छोटे दादाजी ने अलाबाद कुम्ब में समाधी ली थी और उनकी इक्षा के मुटाबिक उनका पार्थि दे इस्पेशल ट्रेन से यहां खंडवा लाया गया चोटे दादाजी जिस इस्थल पर इस आश्रम का संचालन 1930 से 22 तक किया उसी इस्थल पर उनके शरी समाधी हुई है आटें डिलादाजी महराक के स्पारिय स्य चोटिय दावा चैसे यह उस्सा फ़ागुंद्धी पंचमी के दिन जो भी तिथी के तारिखें जू आती है बदलती रहती है तो उस तारिख पर यह उस्सा अबı बड़ी लावी महार के जैसे सुबहले साभे साभे तीन से चार बजे तक गंगा जल अृब्ध असलान होता हूँ और फिर पृता कालीन आर्ति हुई है पांच बजे भोग हुआ है और उसके बाद फिर करीब साड़े-आड बजी बढ़ी आरति हुई है भोग हुआ है और फि करिम कर शादे तीन बजे दोनों समाध्यों पर अभीशेख होगा घीन शक्र से मालिष हो गी और उसके बाद दूत ढहीं से इस्नान होगा और इसनान के वश्याद गंगा-जल झाल हों गांडरते और चादर और यह आरती हो जाने के बाद में फिर चादर बदली जाएंगे सेवा होगी दोनों बने साफ होगे और तत पश्चाद रातरी के लगबख साड़े दस बजे बड़ा हवन जो है दोने पर तो इस तरह से यह करक्यम है यहां के इसमें मूलता विशह यह कि दादा ये महराज के समय से जो भक्त हैं जो पुराने जिनको कह सकते हैं वो भक्त हैं अधिक्तम अकी शाह कंडवा है जैशिक दाद हो